कमोडिटी 10 बजे 10 मिनट में आपका स्वागत है। शुरुआत कर लेते हैं एग्री मार्केट की 10 बड़ी खबरों के साथ। सबसे पहले बात जीरे की, जहां पर कल शॉर्ट कवरिंग की वजह से थोड़ी तेजी दिखी। जीरा का मार्च का वायदा 26,650 के आसपास ट्रेड कर रहा है। वहीं धनिया की अगर बात करें तो धनिया में भी हल्की कमजोरी कल दिखी थी, 7,750 के नीचे है भाव। स्टॉकिस्ट और किसानों के पास माल ज्यादा है, उससे यहां पर दबाव दिख रहा है। हल्दी 13,000 के करीब है, कल एक परसेंट तक की गिरावट दिखी थी और जो नई खरीदारी है वो यहाँ पे कम दिख रही है, बाइंग एक्टिविटीज कम है, उससे दबाव है। guar gum 10,600 के ऊपर हल्की खरीदारी दिखी थी। guar gum के एक्सपोर्ट मांग की रिपोर्ट है वो भी बेहतर है, उससे यहाँ पर सपोर्ट मिल रहा है। guar seed 5450 के ऊपर फरवरी का वायदा एक्टिव कॉन्ट्रैक्ट है और यहाँ पर भी हल्की तेजी दिख रही है। धीरे धीरे अब अराइवल्स काफी कम हो रहे हैं। कैस्टर की बात करें तो हाजिर में डिमांड अच्छी है, लेकिन वायदा में उस तरह का रिफ्लेक्शन उस तरह भाव में नहीं दिख रहा है 5650 के आसपास। सनफ्लावर ऑयल इंटरनेशनल मार्केट के साथ साथ धीरे धीरे यहाँ पर भी थोड़ी तेजी आ रही है। 850 के आसपास ncdex सनफ्लावर ऑयल का कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड कर रहा है। कॉटन केक 2700 के आसपास है, हल्की नरमी यहाँ पर दिख रही है। कॉटन केक के बाद कपास की बात कर लेते हैं, दायरे में है। नई रिपोर्ट भी कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया की आ गई है, जिसमें उन्होंने जो प्रेसिंग के नंबर जारी किए हैं वो दो सौ चौरानवे लाख गांठ के आसपास बरकरार रखा है। खपत भी स्थिर है 311 लाख गांठ के आसपास 2023 के लिए। मेंथा ऑयल सीमित दायरे में कारोबार हो रहा है 930 के आसपास। ये तो टॉप टेन कमोडिटी हो गई। अपने मेहमान से भी आपको मिलवा देते हैं, हमारे साथ तरुण सत्संगी है सिल्क रूट से। शुक्रिया तरुण जी। आ, माफ कीजिएगा, आज मनोज जी है हमारे साथ शो में पृथ्वी फिनमार्ट से। मनोज जी, सबसे पहले आपसे बात करेंगे जीरे को लेकर। जीरे को लेकर क्या रिपोर्ट आ रही है सर?
नमस्कार विश्वमोहन जी, बिल्कुल कल भी हमारी जब शो में बात हो रही थी तो मैं बता रहा था कि यहाँ पे ओवरऑल मसाला कॉम्प्लेक्स में हम देख रहे हैं कि रेजिस्टेंस जो है वो बनते हुए दिख रहा है ऊपरी लेवल्स पर। हम निचले स्तरों से हल्की शॉर्ट कवरिंग्स आते हुए देखते हैं, लेकिन भाव ऊपरी स्तर पर यहाँ ठहर नहीं पाते हैं। तो जीरे में भी हमारा मानना है कि यहाँ पे एक दायरे का ट्रेड जो है वो बना रह सकता है। 25,800 भी यहाँ पे एक सपोर्ट जो है वो नजर आता है टेक्निकली चार्ट पे, लेकिन सत्ताईस हजार पाँच सौ, अट्ठाईस हजार ये एक स्ट्रॉन्ग जो है रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है। तो एक जो रेंज है 25,800 से 27,500 ये जीरे में आज के लिए बनी रह सकती है।
जीरे को लेकर यह भी हुआ सर। धनिया को लेकर क्या लग रहा है सर? स्टॉकिस्ट और किसानों के पास माल ज्यादा है, क्या दबाव और दिख सकता है क्या? अप्रैल वादा में क्या करना चाहिए जी धनिया में सर?
नहीं, धनिया में हमने एक अच्छा प्रेशर देखा था और अभी ये जनवरी कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी के बाद जो है अप्रैल एक एक्टिव कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। जिस तरह से हम अगर फंडामेंटल्स की बात करें तो यहाँ पे सोइंग को लेकर के जो खबरें आ रही है कि लगभग 30 से 40% जो है सोइंग कम है इस बार, तो उसका निश्चित तौर पे असर जो है यहाँ पे कीमतों में आने वाले समय में देखने को मिलेगा। एक जो बड़ी गिरावट आनी थी वो हम यहाँ पे कीमतों में आते हुए ऑलरेडी देख चुके हैं। तो अब हमारा मानना है कि यहाँ वर्तमान लेवल से कोई ज्यादा गिरावट की संभावना नहीं है।
अप्रैल वायदा अगर सात हज़ार छः सौ, छः सौ पचास के दायरे में मिले तो यहाँ पे बाय करके चलना चाहिए सात हज़ार पाँच सौ के स्टॉप लॉस से। यहाँ पे शॉर्ट टर्म में जो लक्ष्य है वो आठ हज़ार तक का रखा जा सकता है।
हल्दी की बात कर लेते हैं। हल्दी में भी मनोज जी बाइंग एक्टिविटीज कम दिख रही है नई फसल से पहले, तेरह हजार के आसपास अप्रैल का वायदा ट्रेड कर रहा है। क्या करना चाहिए, आज खरीदारी करें क्या हल्दी में?
नहीं, हल्दी में बाइंग की अभी ये लेवल पे सलाह नहीं रहेगी। हमने देखा है कि जो जो एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट और जो अप्रैल का कॉन्ट्रैक्ट है उसमें एक बड़ा गैप था और वो हमने धीरे धीरे नेरो होते हुए देखा है और उसी के चलते जो है कीमतों में ऊपरी लेवल से लगातार मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। हमारा मानना है कि अभी भी यहाँ पे थोड़े से और डिप्स का वेट करना चाहिए। बारह हज़ार पाँच सौ, छः सौ वो एक अच्छे स्तर होंगे बाइंग के लिहाज से। तो वर्तमान लेवल से और अभी तीन सौ, चार सौ रुपये की गिरावट का वेट करना चाहिए फ्रेश बाइंग पोजीशन हल्दी में बनाने के लिए। बारह हज़ार छः सौ के आसपास अगर अप्रैल वायदा मिले तो वो फिर एक अच्छे स्तर होंगे बाइंग के लिए।
guar seed और guar gum डिमांड अच्छी दिख रही है गम की, और साथ साथ guar seed के अराइवल्स भी कम हो रहे हैं, लेकिन भाव अभी भी दायरे में फंसा हुआ है। क्या लग रहा है कब ये दायरे से निकलेगा और ट्रेडर्स के लिए क्या सलाह है दोनों ही काउंटर में मनोज जी?
बिल्कुल, जैसे कल भी हमारी बात हो रही थी कि निचले स्तरों से हम बार बार guar seed और guar gum में सपोर्ट देख रहे हैं। हालांकि एक दायरे का ट्रेड बना हुआ है, जब तक guar seed पाँच हज़ार छः सौ और guar gum ग्यारह हज़ार के स्तर के ऊपर सस्टेन नहीं होता ये दायरा बना रह सकता है। लेकिन हाँ, आज थोड़ी सी जो बढ़त है वो एक्सटेंड होती हुई दिख रही है। दिन के सत्र में guar seed अगर पाँच हज़ार पाँच सौ पचास से पाँच हज़ार छः सौ के दायरे में आए तो वहाँ पे लॉन्ग की पोजीशन में एक बार मुनाफा वसूली की सलाह रहेगी। वहीं guar gum की अगर बात करें तो यहाँ भी दस हज़ार नौ सौ से ग्यारह हज़ार के दायरे में भाव मिले तो एक बार लॉन्ग की पोजीशन में मुनाफा वसूली करना चाहिए।
लॉन्ग की पोजीशन में मुनाफा वसूली करने की सलाह यहाँ पर दी जा रही है। चलिए अब कपास की और कपास खली की बात कर लेते हैं। मनोज जी, इन दोनों काउंटर में क्या, हालांकि दायरे में ही कारोबार दिख रहा है दोनों ही काउंटर में, कपास खली में तो थोड़ी नरमी भी दिख रही है, सत्ताईस के नीचे भी आ गया है फरवरी का वायदा। क्या करना चाहिए दोनों ही काउंटर में?
जहां तक कपास की बात है तो हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल मार्केट में जो कपास का वायदा है वो 80 से बयासी तिरासी सेंट के दायरे में चल रहा है और हम 80 सेंट के आसपास जो है वहाँ बार बार सपोर्ट जो है वो आते हुए देखते हैं। कल भी हमने आइस कॉटन वायदा में निचले स्तरों से अच्छी रिकवरी देखी थी। तो हमारा मानना है कि आज के सत्र में ncdex का कपास का जो अप्रैल वायदा है यहाँ 1530 के स्तर पर बाइंग की जो है वो रणनीति बना के चल सकते हैं। 1518 के स्टॉप लॉस से कीमतें फिर एक बार 1545 1550 तक के स्तर दिखा सकती है। सीमित बढ़त की संभावना एक यहाँ पे नजर आती है। लेकिन कॉटन सीड ऑयल केक में हमने जो सपोर्ट्स लेवल टूटते हुए देखे थे सत्ताईस सौ बाईस के, उसके बाद एक दबाव जो है कीमतों में देखने को मिला है। तो हमारा मानना है कि 2650 2660 वो एक सपोर्ट लेवल होगा। तो अगर वर्तमान लेवल से 30-40 रुपए की ओर गिरावट आती है तो फिर निचले स्तरों पर बाइंग की रणनीति बनाई जा सकती है।
यानी तीस चालीस रुपए की गिरावट आने दे, फिर यहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं कपास खली में। चलिए नॉन एग्री मार्केट की बात कर लेते हैं, gold और silver की। मनोज जी, एक महीने के निचले स्तरों पर इंटरनेशनल मार्केट में है। हालांकि जो महंगाई के जो नंबर्स थे वो बाजार के अनुमान से थोड़े ज़्यादा ज़रूर थे, लेकिन बाजार को लग रहा है कि फेड अभी भी फैसलों में कुछ बदलाव नहीं करेगा, स्टांस अपना वही बरकरार रखेगा। आपको क्या लग रहा है किस तरह की चाल सोने चांदी की रहेगी? हालांकि आज एक अहम डेटा भी है, पीपीआई डेटा, उस पर भी नज़र है।
बिल्कुल, यहाँ पे कल हमने देखा है कि जो यूएस में जो महंगाई दर है वो एक बार फिर दिसंबर महीने में तीन दशमलव चार प्रतिशत पर पहुंचती हुई नजर आई है बढ़कर, और उसके बाद मार्केट को एक थोड़ा सा ये धारणा बनती हुई नजर आई कि शायद यूएस फेड जो है वो रेट कट को थोड़ा आगे बढ़ा सकता है। उसी के चलते हमने डॉलर इंडेक्स में थोड़ा सुधार देखा था और सोने और चांदी में गिरावट जो है शाम के सत्र में बढ़ती हुई नजर आई। लेकिन जिस तरह से हम देख रहे हैं कि मिडिल ईस्ट में टेंशन्स लगातार जो है वो बढ़ते हुए नजर आए हैं और कल यहाँ पे यूएस ने एयर स्ट्राइक भी किया था ईरान के हूती संगठन पर, उसके बाद देखा कि फिर निचले स्तरों से एक शॉर्ट कवरिंग जो है वो बनती हुई नजर आई है। हमारा मानना है कि यहाँ पे बड़ी गिरावट जो है सोने और चांदी में आती हुई नजर नहीं आएगी और सोना इंटरनेशनल मार्केट में दो हज़ार डॉलर और चांदी की कीमतें बाईस दशमलव पाँच जीरो डॉलर के जो स्तर है वो होल्ड करता रहेगा। तो डिप्स में बाय कीजिए। सोने में अगर आज यहाँ बासठ हजार के स्तर मिले तो बाय करके चलिए इकसठ हजार सात सौ सत्तर के स्टॉप लॉस से। लक्ष्य यहाँ पे रखना है बासठ हजार चार सौ पचास का। वहीं चांदी में भी इकहत्तर हजार पाँच सौ के स्तर पर इंट्राडे में बाय कर सकते हैं सत्तर नौ सौ पचास के स्टॉप लॉस से। लक्ष्य यहाँ पे बहत्तर हजार तीन सौ का रखना चाहिए।
खरीदारी की राय और आज तेजी दिख भी रही है। जिस तरह से इक्विटी मार्केट में रिकवरी आई थी लोअर लेवल से हमने यूएस मार्केट में भी देखा था और वही gold silver में भी दिख रही है। शुरुआती नरमी के बाद अब अच्छी तेजी, अब घरेलू बाजार जब खुले तो यहाँ पर भी शानदार तेजी दिख रही है। अब बात कर लेते हैं कच्चे तेल को लेकर। कच्चे तेल को लेकर फिर से चिंता बढ़ी है, जिस तरह से ईरान ने सीज कर लिए ओमान के तट पे इराकी क्रूड टैंकर को। क्या लग रहा है आपको, क्या इन सबसे तना इन तनाव से कच्चे तेल के दाम और बढ़ सकते हैं आगे?
बिल्कुल, उसी के चलते हमने कल सपोर्ट जो है वो आते हुए देखा था और जिस तरह से दायरा जो बना हुआ है पाँच हजार आठ सौ पचास से छह हजार दो सौ का, उसी रेंज में कच्चा तेल जो है बिहेव कर रहा है। आ, आ, जिस तरह से जो ऑयल के टैंकर सीज किए गए थे ईरान की तरफ से, उसके बाद से यूएस की एयर स्ट्राइक भी हुई, तो एक फिर से कीमतों में जो है बढ़त आती हुई नजर आई है। और हमारा मानना है कि ये दायरा भी बना रहेगा क्योंकि सऊदी अरेबिया अरेबिया ने भी यहाँ पे आ, जो रेट कट किए हैं, साथ ही यूएस के जो स्टॉक्स है वो हायर लेवल पर बने हुए हैं। तो छह हज़ार दो सौ एक रेजिस्टेंस जोन है कच्चे तेल के लिए। लॉन्ग की पोजीशन अगर कल किसी ने निचले स्तरों पर बनाई है तो छह हज़ार दो सौ के आसपास यहाँ पे मुनाफा वसूली की सलाह रहेगी। लेकिन जो नेचुरल गैस का जो ट्रेंड बना हुआ है पॉजिटिव, वो यहाँ पे कंटिन्यू होता हुआ दिख रहा है। कल भी जो टारगेट सुझाए थे वो हासिल होते हुए नजर आए हैं। आज यहाँ पे फिर एक बार फ्रेश जो है बाइंग की सलाह रहेगी टू फिफ्टी एट के स्तर पर टू फिफ्टी वन के स्टॉप लॉस से। इंट्राडे के जो लिए लक्ष्य रहेगा दो सौ बहत्तर का रहेगा। नेक्स्ट वीक तक हमारा मानना है कि टू एटी फोर तक के स्तर यहाँ देखने को मिल सकते हैं।
खरीदारी बढ़ सकती है, दो सौ बहत्तर पहला टारगेट, फिर दो सौ चौरासी के टारगेट के लिए वेट कर सकते हैं। लेकिन कच्चा तेल mcx पर 6200 का रेजिस्टेंस दिख रहा है, उन लेवल के आसपास आप मुनाफा वसूली करने की सलाह मनोज जी से। मनोज जी, छोटा जवाब आखिर में, बेस मेटल्स में कुछ आज के लिए इंट्राडे के लिए कोई टॉपिक आपकी?
बिल्कुल, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक अच्छा जो है कंसोलिडेशन एल्यूमिनियम में निचले स्तरों पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे इंट्राडे के लिए 202 के स्तर पर एल्यूमिनियम में बाय की सलाह रहेगी 199.80 के स्टॉप लॉस से। लक्ष्य यहाँ पे 206 का रखिए।
के टारगेट के लिए एल्युमिनियम खरीदारी की सलाह एक टॉप ट्रेड बेस मेटल्स में। शुक्रिया मनोज जी, आपने वक्त निकाला। कमोडिटी 10 बजे में फिलहाल इतना ही, लेकिन इक्विटी मार्केट के एक्शन के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।